तो नमस्कार दोस्तों and welcome back to another video. And आज की जो वीडियो होने वाली है वो थोड़ी अलग होने वाली है। कहोगे कैसे? देखो सर, दो तीन महीने से आपको पता है ऑप्शन सेलिंग के अंदर प्रॉफिट थोड़ा कम बनना है बिकॉज आईवी स्पाइक बहुत हो रही है। तो हमने सोचा भाई स्टॉक्स के अंदर क्यों नहीं बनाया जाए, क्योंकि स्टॉक एक ऐसी चीज़ है ना थीटा डीके की टेंशन ना किसी और चीज़ की टेंशन। और देखा जाए सेबी की रिपोर्ट के हिसाब से भी इक्विटी में लोग एफ एन ओ से ज़्यादा पैसे कमा लेते हैं। एफ एन ओ में लोग अगर एवरेज लॉस कर रहे हैं, एवरेज कमाई बहुत कम है, तो इक्विटी में लोगों की कमाई फिर भी ज़्यादा है। तो बात करते हैं लोगों को स्टॉक्स आते नहीं है। तो आज मैं आपको स्टॉक के एनालिसिस की एक ऐसी टेक्निक बताऊंगा जिससे शायद मुझसे तो प्यार हो ही जाएगा, प्लस स्ट्रैटेजी से भी बहुत प्यार हो जाएगा। बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं। उससे पहले एक अनाउंसमेंट कर रहा हूँ भाई, जिन जिन लोगों को फ्री टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है, जहाँ पे मैं फ्री डेली एनालिसिस दे रहा हूँ। इवन आज भी हमने बैंक निफ्टी का एनालिसिस में बता दिया था सुबह ही कि आज मार्केट साइडवेज होने वाली है, ताकि ऑप्शन बायर मोटे लॉस से बच जाए, एंड मार्केट में वैसा ही हुआ। फ्री टेलीग्राम का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। एंड जिन जिन लोगों को भी मेरे एक वीआईपी प्राइवेट ग्रुप के अंदर ऐड होना है, वीआईपी ग्रुप के अंदर क्या होने वाला है, मैं कोई भी आपको वहाँ पे पेड कोर्स नहीं भेज रहा, वहाँ पे मैं आपको फ्री में एजुकेट करूंगा। जस्ट वीआईपी ग्रुप के अंदर रिक्वायरमेंट ये आपको मेरा नीचे गए डिस्क्रिप्शन में अपना ब्रोकर पे डीमैट अकाउंट खुलवाना है, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दिया। जैसे ही आप लिंक पे अकाउंट को ओपन कर लेंगे, मेरे को आपका नेम आ जाएगा, आपकी ईमेल आईडी आ जाएगी, एंड आपकी ईमेल पे आपको उस वीआईपी ग्रुप के टेलीग्राम का लिंक चला जाएगा। जय हिंद। सो देखा जाए स्टॉक को सिलेक्ट करने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ क्या, हम कभी भी कोई स्टॉक को सिलेक्ट करते हैं ना, चाहे हम technical analysis पढ़ रहे हो, बट हमें थोड़ा फंडामेंटल एनालिसिस की भी हेल्प चाहिए होती है। और मैं आपको चाहे अभी फंडामेंटल एनालिसिस नहीं पढ़ाऊंगा, उसकी एक अलग वीडियो बना देंगे अगर आप लोग चाहते हो। पहली चीज़ क्या, आपको सेक्टर पता होना चाहिए, सेक्टर एनालिसिस जिसको हम बोलते हैं भाई सेक्टर एनालिसिस। आपको सेक्टर पता होना चाहिए। जिस भी इन्वेस्टर को सेक्टर पता है ना, कहीं ना कहीं अगर एक एवरेज ट्रेडर जो टेक्निकल के बेस पे ट्रेड कर रहा है और अगर एक एवरेज ट्रेडर जो टेक्निकल प्लस फंडामेंटल की भी हेल्प ले रहा है, तो जो फंडामेंटल की हेल्प ले रहा है उसकी जो प्रोबेबिलिटी होगी, रेशियो होगी, वो ज़्यादा होगी टू कंपेयर करें अगर हम एवरेज ट्रेडर से। तो सेक्टर एनालिसिस में कौन कौन से ऐसे सेक्टर हैं जो बूम है, मैं आपको एक ही सेक्टर बताऊंगा, जो एक पहला है हमारा एनर्जी। एनर्जी या आप बात करो रिन्यूएबल एनर्जी, वही एनर्जी फॉर्म हो गई, राइट। रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर या एनर्जी सेक्टर या ग्रीन स्टॉक्स हो गए जितने, ये one of the favourite sector है जो लॉन्ग टर्म के अंदर बेनिफिट दे सकते हैं। मैं कोई स्टॉक की एडवाइस नहीं दे रहा, मैं जस्ट अपना आपको व्यू दे रहा हूँ। अब कहोगे एनर्जी क्यों, सब लोगों को पता है भाई, देखो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, स्कूल से सुनते आ रहे हैं कि यार बिजली लिमिटेड है, ठीक है, उसको कम इस्तेमाल करो, पेट्रोल लिमिटेड है, ठीक है, निख-, निखिल कामत जी ने भी फॉसिल के बारे में बात करी थी, हर चीज़ लिमिटेड है। तभी ईवी के ही आज देख रहे हो ईवी कितना बूम चल रहा है। तो ये अब ना लिमिटेड वाली चीज़ ना अब लोगों को महसूस होने लगी है, उनको भी पता है हम पे रिसोर्सेज लिमिटेड है। तो येस, रिसोर्सेज लिमिटेड हैं तो कहीं ना कहीं रिन्यूएबल एनर्जी वाला सेक्टर लॉन्ग टर्म अच्छा जा सकता है। चलिए सेक्टर एनालिसिस आने चाहिए। अब दूसरा अगर हम बात करें, सब लोगों को पता है सर एफएमसीजी, वही बात है भाई, एफएमसीजी में कितनी चीज़ें होती हैं, कोलगेट हो गया, ठीक है। और बताओ भाई, एच यू एल ब्रांड है एक, ठीक है ना, राइट। एच यू एल के प्रोडक्ट जितने भी हो गए, अभी हम प्रोडक्ट्स की बात कर रहे हैं, स्टॉक्स की नहीं, ठीक है। एच यू एल के प्रोडक्ट हो गए। अब आप ये बताओ, कभी भी कोई बंदा कितनी भी महंगाई आ जाए, क्या कोलगेट से ब्रश करना बंद कर देगा? नहीं करेगा ना। कोई कितनी भी महंगाई आ जाए, क्या वो सोप खरीदना बंद कर देगा? साबुन भी खरीदा करेगा। तो ये बेसिक सी चीज़ें तो बेसिक नेसेसिटीज़ पूरी होती ही होती हैं। तो ये ऐसे सेक्टर्स होते हैं जब ये जिसमें ज़्यादा कोई इशू आता नहीं है। तो पहले आपको सेक्टर पता होना चाहिए। अब बात करते हैं आज का जो मेन टॉपिक है हमारा, वो है चार्ट्स। चार्ट के में कैसे देखा जाए कि कौन से स्टॉक के अंदर हमें बाय एंट्री लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। देखो आज मैं आपको स्टॉक सिलेक्शन नहीं पढ़ाने वाला, स्टॉक सिलेक्शन की कभी और डेडिकेटेड वीडियो लेंगे। आज मैंने यहाँ पे कुछ स्टॉक सेलेक्ट कर रखे हैं जिसके अंदर मैं आपको एनालिसिस करके बताऊंगा और वही एनालिसिस आप लर्न करके दूसरे स्टॉक में एनालाइज कर सकते हो और वहाँ पे आप डेफिनेटली एक एंट्री अगर आपको मिलती है तो आप एंट्री ले सकते हो। तो सबसे पहली चीज़ जो आज हम एनालिसिस करेंगे ना, उसमें हमें सबसे पहली चीज़ पढ़नी है वो है demand and supply. Demand and supply, यार ये बेसिक से वर्ड है, लोगों को कंसेप्ट की डेफिनेशन तो पता है, पर आज तक आपने किसी ने ना इसको यूज़ नहीं करी है। चलो मैं फालतू की बातें कम करूंगा, डिमांड एंड सप्लाई को सीधा बताऊंगा। डिमांड एंड सप्लाई मतलब भाई कितनी मार्केट के अंदर डिमांड आ रही है, कितनी लोगों को ज़रूरत है, because demand बढ़ती है तो प्राइस बढ़ता है, और सप्लाई कितनी चल रही है in the ratio of demand, क्योंकि सप्लाई बढ़ेगी तो भाव गिरेगा, इतना तो बेसिक पता है। अब हमें टेक्निकली करना क्या है, सीधी बात पे आएंगे। सर ये बताओ, हमें स्टोरीज नहीं सुननी है, ठीक है ना, हमें स्टोरी टेलर नहीं बनना। तो पहला रूल क्या है डिमांड एंड सप्लाई के लिए, आपको पहला जो आपके पास इंडिकेटर होना चाहिए वो आपको टेक्निकल में लगाना है वॉल्यूम। वॉल्यूम इंडिकेटर आपको हमेशा लगाना है। एक तो आपको वॉल्यूम इंडिकेटर लगाना है, लगाना ही लगाना है, ठीक है। वॉल्यूम इंडिकेटर कैसे डिफाइन करता है मैं आपको दिखा भी दूं वॉल्यूम इंडिकेटर कैसा होता है। ये मैंने अपने यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू खोल रखा है, राइट, एंड, uh, या फिर मैं आपको एक मिनट ब्राउजर पे दिखाता हूँ। ये मैंने ब्राउजर खोल रखा है, आप देख रहे हैं यहाँ पे बार्स बने हुए हैं, ये नीचे जो ये ग्रीन ग्रीन बार्स बने हुए हैं, ये सारे, ये सारे होते हैं हमारे वॉल्यूम, इसको बोलते हैं वॉल्यूम, जिससे हमें पता लगता है डिमांड एंड सप्लाई कितनी है। क्लियर है। सो पहला हमारा हो जाता है हमारा वॉल्यूम इंडिकेटर। अब बात करते हैं दूसरा, दूसरा एक ऐसा इंडिकेटर जो हमेशा आपके चार्ट पे होना चाहिए जिससे हमें एक ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन पता लगती है। क्या पता लगती है? सेकेंड इंडिकेटर जो हमारा होता है वो होता है ई एम ए। भाई साहब दो इंडिकेटर चाहिए अभी के लिए, और कोई ज़रूरत ही नहीं है। यही दो इंडिकेटर के हिसाब से मेरे स्टॉक एनालिसिस कर लो, आपकी रेशियो अपने आप अच्छी हो सकती है, ठीक है। सो ये सेकंड इंडिकेटर है, इसका नाम है E M A, exponential moving average. E M A की सेटिंग्स बता देता हूँ, दो सेटिंग आपको लगानी है। एक ई एम ए भी तीन टाइप का होता है। एक होता है जिसमें आप long term, long term trend पकड़ते हो, लॉन्ग टर्म ट्रेंड पकड़ते हो, ठीक है, और एक होता है आप short term to mid term पकड़ते हो, ठीक है। तो मैं आपको सीधे सेटिंग्स बोल देता हूँ। पहला आपको इंडिकेटर हमेशा ई एम ए का रखना है हमारा ट्वेंटी ई एम ए, सबको पता होगा, इतना तो बुक्स में भी पढ़ा हुआ है, ठीक है। ट्वेंटी ई एम ए, पहला आपका ट्वेंटी ई एम ए आपके साथ हमेशा होना चाहिए। दूसरा one of the important, right, सब लोगों को पता है, जो है हमारा टू हंड्रेड ई एम ए। अच्छा, किस किस को ये नोट्स चाहिए, जिस जिसको भी ये नोट्स चाहिए, मैं आप लोगों के लिए इस नोट्स को सेव करूंगा और इसकी पीडीएफ मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में इस पीडीएफ का ओपन लिंक डाल दूंगा, ठीक है। दूसरा होता है हमारा दो सौ ई एम ए। हमें बस इस स्ट्रेटेजी में, इस एनालिसिस में दो ई एम ए हमारे बहुत होते हैं। अगेन बोलूँगा इंडिकेटर्स क्या चाहिए होते हैं, तो यहाँ पे लिख देते हैं इंडिकेटर्स, इंडिकेटर्स रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड, जो हमें क्या क्या चाहिए, वॉल्यूम चेक, ईएमए चेक। इतना सब लोगों को क्लियर है, बहुत अच्छी बात है। आइए नीचे चलते हैं। अब इंडिकेटर के बाद अब बात करते हैं एनालिसिस। तो आज का जो मैं स्टॉक का एनालिसिस बताने वाला हूँ ना, वो stock analysis demand and supply के बेस पे ही बताने वाला हूँ। जितना भी आज मैं एनालिसिस बताऊंगा ये सारा होगा डी एंड एस मेथड पे। इसका याद रख लेना, D and S method, demand and supply method पे सारा जो भी होगा वो होगा डिमांड एंड सप्लाई मेथड के ऊपर, ठीक है। अब बात करते हैं डी एंड एस होता क्या है। जैसे सब लोगों को पता है डिमांड एंड सप्लाई क्या होता है, ठीक है, कितनी मार्केट में डिमांड है, उस चीज़ की नीड है, वांट है, ज़रूरत है, ठीक है, और कितना मार्केट में माल पड़ा हुआ है, राइट। स्टॉक्स में डी एंड एस कैसे पकड़ा जाए, अब मैं आपको डी एंड एस के ना कुछ चार्ट के पैटर्न्स बताऊंगा या एनालिसिस बताऊंगा जिससे आपको पता लग जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको एक एनालिसिस बताता हूँ, एक, एक पैटर्न बताता हूँ, एनालिसिस छोड़ो, एक पैटर्न बताता हूँ। सब लोगों ने सुना होगा, ये कोई नया पैटर्न नहीं है। अब इस पैटर्न को किसी ने आज तक डिराइव करा है, किसी ने आज तक इस पैटर्न को समझने की कोशिश करी है? शायद नहीं करी होगी। आओ मैं आपको इसको पैटर्न को समझाता हूँ। एक पैटर्न का सब लोगों ने नाम सुना होगा, एक पैटर्न का सब लोगों ने नाम सुना होगा जिसका नाम होता है असेंडिंग ट्रायंगल। इसका नाम होता है असेंडिंग ट्रायंगल, ठीक है। असेंडिंग ट्रायंगल सब लोगों ने सुना हुआ है। ये असेंडिंग ट्रायंगल होता क्या है? असेंडिंग ट्रायंगल क्या होता है कि मार्केट एक नीचे से एक सपोर्ट दिखा रही होती है, मार्केट नीचे से एक सपोर्ट दिखा रही होती है और अबव में एक हॉरिजॉन्टल, यानी मार्केट यहाँ पे रेजिस्ट कर रही होती है। जैसे मैं आपको ड्रॉ कर देता हूँ, तो मार्केट क्या करती है, आती है, रेजिस्ट करती है, नीचे से सपोर्ट बनाती है और ऐसे ऐसे धीरे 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 कॉन्ट्रैक्ट होती रहती है, बंद होती रहती है, होती रहती है, होती रहती है। इसको हम बोलते हैं यूजुअली एक असेंडिंग ट्रायंगल। मैं इसको ना वन ऑफ द, जो लोग कहते हैं ना कैंडलस्टिक पैटर्न चलते नहीं है, मैं भी, मेरा भी यही मानना है, बैंक निफ्टी और इसके अंदर पैटर्न्स पे मैं भी इतना बिलीव नहीं करता, पर स्टॉक्स में इट कैन हेल्प यू. देखो पैटर्न्स ऐसा नहीं बात नहीं है, कोई बुरे नहीं है यार, पैटर्न्स इतने कॉमन हो चुके हैं ना, तो people know your stop loss, the operators know your S L, so they basically hunt, that's why. So इसको बोलेंगे पावरफुल, ये वो होता है हमारा powerful pattern, this is a powerful pattern, ठीक है। अब असेंडिंग ट्रायंगल की बात करते हैं, क्या रहता है मार्केट के अंदर हमारे क्या क्या बनता रहता है, higher lows, higher lows, higher lows मतलब एक लो ये है, उससे हायर लो ये है, उससे हायर लो, उससे हायर लो ये, हायर लोज बनते रहते हैं और अगेन मार्केट फ्रंट पे ऊपर से रेजिस्ट कर रही होती है। अब इसका मतलब क्या है, ध्यान से समझिएगा इसको। अब मैं आपको डी एंड एस मेथड से बताता हूँ, ठीक है। सपोज मान लो मार्केट के अंदर ना यहाँ पे एक बाइंग आई, मार्केट पहले बड़ा बनाया, वॉल्यूम बनाया, मार्केट में एक बाइंग आई, ठीक है। फिर मार्केट में इस वाले से मैं इसको इसको पिंक कलर से डिनोट करूंगा, ग्रीन बाइंग है, पिंक सेलिंग है, यहाँ से मार्केट ने सेल किया, क्लियर है, सेल किया मार्केट ने, थोड़ा नीचे तक करा, ओके जी, ठीक है। मार्केट के अंदर अगेन यहाँ से बाइंग आई, अगेन मार्केट में यहाँ से बाइंग आई, ठीक है। मार्केट में अगेन यहाँ से फिर सेलिंग आई, सेलिंग आई और मार्केट उठती रही क्योंकि असेंडिंग ट्रायंगल तो उठता है। अगेन मार्केट के अंदर यहाँ से इस लेवल से एक और बाइंग आती है, ठीक है, और मार्केट के अंदर अगेन यहाँ पे एक सेलिंग आती है और मार्केट के अंदर अगेन यहाँ पे एक बाइंग आती है और ऐसे ऐसे मेरा यहाँ पे ट्रायंगल मान लेते हैं खत्म हो जाता है। अब इससे डी एंड एस से पता क्या लग रहा है समझो, भाई मार्केट में एक सबसे बड़ी डिमांड आई, सबसे बड़ी डिमांड आप बोल सकते हो बायर्स का जो वॉल्यूम है या डिमांड है, वॉल्यूम अभी नहीं बात करते, डिमांड बढ़ी। उसके बाद यहाँ पे सेलर्स ने भी फाइट करी, यहाँ पे क्या, इस साइड पे सेलर्स ने भी फाइट करी, अबे भाई तेरे को नीचे आने दूंगा, रुक जा तू। सेलर ने नीचे गिराया, बट यहाँ पे एक फर्क क्या आया कि सेलर ने जब यहाँ पे इसको नीचे गिराया तो वो बायर का जितना पावर से नहीं गिरा पाया, यानी बायर ने जितनी तेज़ी से डिमांड से स्टॉक ऊपर उठाया था उस तेज़ी से सेलर ने स्टॉक ऊपर स्टॉक नीचे नहीं गिरा पाया। क्यों आप देख पा रहे हो? क्योंकि सपोर्ट जब हमारा बनता है तो जो हमारी सेलिंग होती है वो पूरे नीचे तक नहीं जाती, वो, वो, वो आपका हायर लोज बनाती रहती है, ठीक है। अब क्या हुआ, सेलर्स नीचे गए, पर सेलर ने देखा यार यहाँ पे अगेन बाइंग आ गई, तो मार्केट फिर बाय गई। अब बाय के बाद सेलर उसको फिर से नीचे लेके आए। अब सेलर जब फिर नीचे लेके आए तो हमने यहाँ पे देखा अगेन, अगेन मार्केट के अंदर बायर्स एक्टिव हो गए और बायर ने इस बार इस वाले लो के भी ऊपर वाले लो से, ऊपर वाले लो से अपनी बाइंग की पावर शो करी, बाइंग की पावर शो करी। अगेन मार्केट में फिर भाई साहब सेलर्स को गुस्सा है, सेलर ने फिर एक प्रेशर दिया। अच्छा, कई बार ये प्रेशर थोड़ा नीचे तक भी चला जाता है, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, पर बायर ने फिर प्रेशर दिया। अब इससे क्या हो रहा है, आप देख रहे हो ट्रायंगल धीरे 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 छोटा हो जा रहा है, यानी प्राइस जितना जितना है वो बिल्कुल अंदर अंदर आया जा रहा है। इस प्राइस को बोलते हैं हम, ये होता है कॉन्ट्रैक्ट करना, ठीक है, ये हो रहा है कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। सो मतलब क्या हो रहा है, बायर स्ट्रॉन्ग है, सेलर कोशिश कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, बट बायर इतने स्ट्रॉन्ग है कि बायर अब सेलर ना बिल्कुल इतनी फाइट में रह गए, पर बायर अभी भी स्ट्रॉन्ग है क्योंकि बायर ने एक अच्छा मूव दिया था। तो इससे क्या इंडिकेट होता है कि मार्केट के अंदर डिमांड है कि भाई साहब बायर सेलर से जितना भी माल सेलर बेच रहे हैं, बायर उसको तुरंत खरीद रहे हैं, फिर सेलर माल बेच रहा है फिर खरीद रहा है, फिर सेलर माल बेच रहा है फिर खरीद रहा है। क्या आप कह सकते हो एक टाइप का ये एक कॉन्ट्रैक्शन, एक टाइप का आप कह सकते हो ये एक हाई डिमांड का इंडिकेशन हो गया। तो it is a wonderful pattern which I love. अब ज़रूरी नहीं है असेंडिंग ट्रायंगल होना चाहिए, और बता देता हूँ। अब मान लो आपको असेंडिंग ट्रायंगल नहीं दिखता, अगली फाइल पे चलते हैं। मान लो हमें असेंडिंग ट्रायंगल नहीं दिखता, हमें कुछ ऐसा दिखता है। आप देख रहे हो कि मार्केट ऊपर गई, ठीक है, मार्केट ऊपर जा रही है, फिर मार्केट के अंदर फिर से, फिर से सेलर आए, फिर ऊपर गई, फिर सेलर आए, सेलर आए जा रहे, आए जा रहे, आए जा रहे हैं। इस बार मार्केट चलो थोड़ा नीचे जा रही है, जिसको हम कई बार फ्लैग एंड पोल भी बोलते हैं। बट क्या हो रहा है, मार्केट नीचे भी जा रही है ना, तो बायर को बीट नहीं कर पा रही। बायर की जो लाइन है, जो बायर का जो आप कह सकते हो, अ, पावर है, वो हमेशा बड़ी रह रही है, जो हमारी बड़ी रह रही है। और सेलर जो है कितना भी कोशिश करने पर बायर उसको और नीचे ले जाने नहीं चाह रहे। तो इसको भी हम एक टाइप का बोलेंगे कि ये भी एक कॉन्ट्रैक्शन हुई है, यानी demand is more, demand is more, इसको भी बोलेंगे हम कॉन्ट्रैक्शन हुई है। It means demand is more, जो डिमांड है मार्केट में वो ज़्यादा है, डिमांड is more, demand ज़्यादा है बाजार में। अब डिमांड ज़्यादा है तो आप कायदे से हमें बिल्कुल पता लगता है कि हाँ यार मार्केट के अंदर डिमांड ज़्यादा है तो स्टॉक के अंदर एक बुलिश मूव भी आ सकता है, डेफिनेटली आप लोग सही हो।
अब बात करते हैं, ये तो हमें एक पता लग गया कि क्या कॉन्ट्रैक्शन कैसे होती है, इसको भी हम लाइव स्टॉक्स के अंदर भी देखेंगे, ठीक है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट ये भी होता है सेक्टर। अब मान लो आपको एक ऐसा सेक्टर दिख रहा है जैसे कोई एनर्जी सेक्टर ही है, एनर्जी सेक्टर का स्टॉक दिख रहा है और आपको कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें दिख रही हैं, तो आप भी थोड़ा खुश हो जाओगे ना, क्या कहते हैं कि हाँ यार सेक्टर भी अच्छा है, बुलिश वे भी दिख रहा है हमें, बुलिश पैटर्न भी दिख रहा है, तो हम डेफिनेटली एक बुलिश की एंट्री भी ले सकते हैं। अब एक चीज़ और, अब एंट्री कैसे लेनी होती है, क्या लेनी होती है वो तो हम पढ़ेंगे, उससे पहले हम कैंडल स्टिक की बात करते हैं। देखो अब इस केस में आपको कैंडल स्टिक कौन सी मैटर करती है, मतलब जब मार्केट ऊपर उठे और ऐसे ऐसे थोड़ा थोड़ा कंट्रैक्शन हो, जिसको अभी लाइव में दिखाऊंगा, तो दो तीन टाइप के कैंडल स्टिक्स बता दे। तो पहला, अगर आपको इस लेवल पे, इस लेवल पे कभी भी कोई बुलिश हैमर दिखता है, कभी भी कोई बुलिश हैमर दिखता है, बुलिश हैमर हैमर दिखता है, कोई भी अगर आपको बुलिश हैमर दिखता है वो भी आपको एक हेल्प कर सकता है, ठीक है ना। वरना समटाइम्स क्या होता है, इस पैटर्न्स में हम देखते हैं हमें ना यूजुअली डोजी दिखती है। Doji one of my favourite candle, मैंने बहुत टाइम पहले डोजी स्कैल्पिंग की स्ट्रैटेजी भी डाल रखी थी। डोजी मतलब क्या होता है, डोजी मतलब पहले हम समझेंगे डोजी मतलब होता क्या है। डोजी मतलब होता है जब बायर और सेलर बिल्कुल इक्वल इक्वल फाइट ले रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया, बॉडी को बढ़ने नहीं दिया, शेडो ही शेडो रह गई। अगर आपको इस केस में कभी भी डोजी दिखती है तो वो आपका एक एंट्री का साइन बन सकता है। अब एंट्री कैसे लेनी है, आइए चलते हैं हम चार्ट्स पे। तो यहाँ पे मैं आपको चार्ट्स खोल के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ना मैं बहुत सारे आपको स्टॉक्स खोल के दिखाऊंगा, राइट। सो सबसे पहले मैंने ये सैनर्जी का स्टॉक खोल रखा है, इससे नहीं मैं पहले कोई और स्टॉक दिखाता हूँ, पहले कौन सा खोलें कौन सा खोलें, मास्टर ट्रस्ट का स्टॉक खोलते हैं। चलो जी, मास्टर ट्रस्ट का स्टॉक खोलते हैं और इसका मैं टाइम फ्रेम, अच्छा टाइम फ्रेम कौन कौन सा मैटर करता है, टाइम फ्रेम याद रख लो सर। जो आपका टाइम फ्रेम होना चाहिए वो आपका वन डे से अबव ही होना चाहिए, या तो वन डे या वन वीक, ठीक है ना, दैट्स ऑल. मंथली ब्रेकआउट्स तो रहने ही दो, ठीक है ना, वो फिर ऑल टाइम हाई वाले चाहिए होते हैं या फिर मल्टी ईयर होते हैं, उसमें हेल्प करते हैं। आपको या तो वीक में देखना है या तो डे में देखना है, इट इज़ बेट, डे से बिलो नहीं जाना। तो यहाँ पे मैं इसको वन वीक का पहले सेलेक्ट करता हूँ, मैं चेक करता हूँ, मैं हमेशा वन वीक से स्टार्ट करता हूँ कि हफ्ते में कुछ हो रहा है। ओके, सो वन वीक के अंदर मेरे को एक और चीज़ दिख गई यहाँ पे। आप चेक करिए, मास्टर ट्रस्ट का एक कंपनी है, ठीक है, मास्टर ट्रस्ट एक कंपनी है, इसके अंदर सेम जो चीज़ अभी पढ़ाई है वही चल रही है। क्या हुआ, मास्टर ट्रस्ट का शेयर देखते हैं, अराउंड 2023 अराउंड मई के अंदर इस शेयर का प्राइस एक सौ छत्तीस रुपये था और आज इस शेयर ने हाई जो मारा है वो मारा है अराउंड एक हज़ार नौ रुपया। आइए देखते हैं क्या हम लोगों ने अभी तक जितना सीखा कुछ मिनट की वीडियो में, क्या हम सीख पा रहे हैं उससे। आइए मैं यहाँ पे स्क्रीन राइट ऑन कर देता हूँ क्योंकि मेरा सैमसंग का टैब इतना प्यारा है, तो जिस जिसको लेना है तो ले लो, मुझे क्या है, पैसा आप लोगों पे बहुत है, हम तो गरीब ठहरे, ठीक है। चलो पहले यहाँ पे मैंने आपको मास्टर ट्रस्ट का स्टॉक खोल लिया, ठीक है, जिसके अंदर एक चीज़ हम देखते हैं मार्केट के अंदर, आप यहाँ पे ध्यान से देखना, इसने मास्टर ट्रस्ट ने बहुत टाइम से मास्टर ट्रस्ट चल रहा था कंसोलिडेशन पे, मास्टर ट्रस्ट ने इस जोन पे दिखाई बाइंग, तो मैं यहाँ नीचे ड्रॉ कर देता हूँ, इस जोन पे दिखाई मास्टर ट्रस्ट ने बाइंग, ये वाला जोन, ये हुआ बाय का, एक अच्छी खासी बाइंग आई। अब बाइंग आई तो यहाँ पे भाई साहब जिन लोगों ने जो होते हैं ना बे ब्रेकआउट वाले बंदे, जिन लोगों ने ब्रेकआउट लिया होगा उनका एसएल हंट हो गया होगा, क्योंकि ऑपरेटर तो एसएल हंट कराते ही हैं, ठीक है। यहाँ पे मार्केट में बाइंग आई और मार्केट में वहाँ से एक फॉल आना स्टार्ट हो गया, फॉल आना स्टार्ट हो गया, फॉल आना स्टार्ट हो गया। अब देख रहे हैं ये, ये फॉल आना स्टार्ट हो गया। अब ध्यान से समझिएगा, आप चेक करिए क्या आपको यहाँ पे कोई डोजी कैंडल दिख रही है? बिल्कुल सर मैं देख रहा हूँ यहाँ पे मेरे को एक दो तीन डोजी कैंडल दिख रही हैं। अब ध्यान से समझना, यहाँ पे बाइंग का वॉल्यूम, अब हम वॉल्यूम समझते हैं, ये देखो ये बाइंग का वॉल्यूम कितना बड़ा था, फिर एक बार सेलिंग आई, उसके बाद वॉल्यूम भी जितने भी वॉल्यूम थे वो वॉल्यूम सारे कम हो गए, धीरे धीरे कम हो गए। आप चेक करो सेलर्स के वॉल्यूम कम है, कहते ही बायर के वॉल्यूम फिर भी थोड़े ज़्यादा है, ठीक है ना। सेलर के वॉल्यूम कम है यानी वॉल्यूम धीरे धीरे उतर है, धीरे धीरे उतर है। इसका फिर से इंडिकेशन बता रहा हूँ, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब साफ है कि बायर्स कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग जा रहे हैं। अब यहाँ पे सेलिंग आई, आप देख रहे हो धीरे धीरे ये कॉन्ट्रैक्ट होता रहा, ये ऐसे चिपकता रहा, चिपकता रहा, चिपकता रहा, ये धीरे धीरे कॉन्ट्रैक्ट होता रहा, यानी ऐसे ऐसे चिपकता रहा, ठीक है। धीरे धीरे ये यहाँ पे इस वाले लेवल पे कॉन्ट्रैक्ट होता रहा, ठीक है। अब कॉन्ट्रैक्ट होने का मतलब क्या है भाई, कोई भी मार्केट में कॉन्ट्रैक्शन आएगी यानी ये बुलिश फटने के इसके चांसेस हैं। अब उससे पहले मैटर क्या करता है, ट्रेंड। आपका जो ट्रेंड होना चाहिए वो बुलिश होना चाहिए, ट्रेंड शुड बी, ट्रेंड आपका बुलिश होना चाहिए। सो, अब देखिए मास्टर ट्रेस का ट्रेंड आप देख रहे हो पीछे से बुलिश ही चल रहा है, मार्केट के अंदर एक बुलिश रैली चल रही थी, तो डेफिनेटली अगर मार्केट के अंदर बुलिशनेस चल रही है तो डेफिनेटली एक चांस है कि हाँ यार हमें एक ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन तो हो गई, तो मतलब ट्रेंड होना चाहिए बुलिश, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन हुई इस लेवल पे, अब हम एंट्री यूजुअली कैसे लेते हैं। देखो कायदे से जो एंट्री बनती है, कायदे से एंट्री बनती है हमेशा इस वाले हाई पे, ये जो हाई है, अच्छे बच्चे तो देखो इस पे हाई पे एंट्री लेते हैं जो अच्छे बच्चे हैं, क्योंकि सीधी सी बात है यहाँ से सेलिंग आई है, यहाँ पे ब्रेकआउट आया, यहाँ पे बंदों ने बाय किया एंड you can see हमें कितना अच्छा लेवल का रिटर्न मिल गया। और स्टॉप लॉस कहाँ रखता है, स्टॉप लॉस रखता है स्विंग का, हमेशा स्विंग लो का स्टॉप लॉस रखता है। अब जैसे मान लो ये स्विंग लो है, राइट, इसका स्टॉप लॉस रखता है हमेशा से। तो ये अगर हम एसएल लेते हैं और यहाँ पे हम एंट्री लेते हैं, मैं इसको क्लियर करके फिर ड्रॉ कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमने इस वाले ब्रेकआउट पे एंट्री ली, जो यहाँ ब्रेकआउट आया ये स्विंग था, इसका एसएल लिया and you can see market फिर अच्छा खासा रिटर्न बताइए। मतलब हम देखें वन वीक का चार्ट है, अगर हमारी एंट्री इसके इस पे आती है जिसमें प्राइस चल रहा था अराउंड चार सौ रुपये, तो चार सौ से लेके आपको अराउंड सेवन हंड्रेड तो मिनिमम, अगर इतना ही बुक कर लेते तो सात सौ रुपये तक का रिटर्न इसने आराम से दिया। चलो कोई ना, और देखते हैं। अब बात करते हैं अच्छे बच्चों वाली एंट्री तो समझ हो गई कि अगर आपको अच्छे बच्चों वाली एंट्री लेनी है तो इसके ब्रेकआउट पे लेनी है। अब हमारे से बुरे बच्चों के लिए एंट्री कैसे होती है, हम थोड़ा अर्ली एंट्री भी ले लेते हैं। अर्ली एंट्री कैसे लेनी है, कभी भी अगर आपको दिख रहा हो, देखो अर्ली एंट्री में एडवाइस नहीं करता किसी को, प्रैक्टिस करो फिर ही लेना। आपको कभी भी दिख रहा हो कि स्टॉक में कॉन्ट्रैक्शन आ रही है और डोजीज बन रही है, या कोई ग्रीन कैंडल या कोई bullish candle, not green bullish. अब मैंने देखा यहाँ पे डोजी बने जा रही है, बने जा रही है, बने जा रही है। आपको कुछ नहीं करना, आपको इसमें मार्क करना है कोई भी आपको डोजी का, कोई भी आप एक डोजी का हाई मार्क कर सकते हो, या फिर आप क्या कर सकते हो, जैसे मेरे को यहाँ पे दिख रहा है ये मार्केट के अंदर ना यहाँ कॉन्ट्रैक्शन आना स्टार्ट हुई है, तो मैं चेक कर रहा हूँ कि यार मार्केट में एक यहाँ पे एक हरी कैंडल बनी थी और एक मार्केट में यहाँ पे सपोर्ट पे डोजी बनी है, ठीक है। तो मैं दो चीज़ कर सकता हूँ, या तो आप ले लो कोई भी डोजी पे एंट्री ले लो, जितनी भी डोजीज बननी है यहाँ पे एंट्री ले लो। एसएल इसमें बताता हूँ क्या रखना। यहाँ पे आप देख पा रहे हो यहाँ पे मार्केट के अंदर कॉन्ट्रैक्शन आई है, एंट्री गंदे बच्चों वाली एंट्री ये हो सकती है कि जब भी आपको कोई डोजी दिखे सपोर्ट पे, सपोर्ट क्या होता है, या तो देखो आपको कोई हॉरिजॉन्टल सपोर्ट दिख जाए, जैसे मेरे को ये एक हॉरिजॉन्टल सपोर्ट दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे भी मार्केट रिजेक्शन दी थी, मार्केट यहाँ से ऊपर आ गई, तो सेम मेरे को ये एक परफेक्ट डोजी दिख रही है। वरना दूसरी डोजी क्या हो सकती है, आप सेटिंग लगा लो बी सी एम ए की, जैसे मैंने ग्रीन वाला बी सी एम ए लगाया, ग्रीन इससे लगाया ताकि बुलिश पॉजिटिव हो, मेरा ये ग्रीन ई एम ए लगा लो बीस का, अगर बी सी एम ए पे टच करके वो कोई डोजी बनाती है तो आप सीधी सी बात है आपको डोजी के हाई पे एंट्री लेनी है और स्टॉप लॉस क्या लगाना है, बी सी एम ए के अगर ये नीचे, अगर ये कैंडल बी सी एम ए के नीचे चले जाती है, सपोज मान लो ये बी सी एम ए, ठीक है, मैंने यहाँ डोजी के हाई पे एंट्री ले ली, ठीक है, तो अगर मार्केट नीचे बी सी एम ए के नीचे चले जाती है, बी सी एम ए के नीचे क्लोजिंग दे जाती है, तो आपका एस एल एग्जिट हो जाएगा। आया समझ? आओ अब मैं आपको बहुत सारे एग्जाम्पल बताता हूँ, बहुत सारे एग्जाम्पल बताता हूँ। चलो जी एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। सो अभी ये मैंने आपको ये दिखाया। अब मास्टर ट्रस्ट में अगेन, अगेन स्टॉक में क्या हुआ, कॉन्ट्रैक्शन आने लगी, कॉन्ट्रैक्शन आने लगी, कॉन्ट्रैक्शन आने लगी। देखो देखो इस वाले लेवल पे दिख पा रहा है सबको, यहाँ पे मार्केट में देखा मैंने इस वाले लेवल पे, मैं फिर से मार्क कर लेता हूँ इसको, एक मिनट दीजिए। सो यहाँ पे स्क्रीन राइट एंड या सो यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ मार्केट में फिर से यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन आने लगी, अगेन सपोर्ट पे डोजी बनी। मैंने कहा था डोजी सर एज यूजुअल आपको डोजी पे हाई पे एंट्री लेनी है। स्टॉप लॉस देखो छोटा सा स्टॉप लॉस, और अगर मैं यहाँ पे रिटर्न कैलकुलेट करूँ, let me check the return, यहाँ पे हम रिटर्न देखते हैं जिसके अंदर मैं यहाँ पे स्केल यूज़ करता हूँ। मान लो अगर मैं स्केल यूज़ करूँ, स्टॉप लॉस कितना होगा मेरा इस डोजी के लो का, लो मतलब ई एम ए के नीचे का। अगर मैं यहाँ से रिटर्न ही मेजर करूँ तो आप रिटर्न देख सकते हो अराउंड, अगर हम होल्ड करते हैं इसको कुछ हफ्ते, दो हफ्ते ही होल्ड कर लेते हैं हम, तो अराउंड हमें 50% प्लस रिटर्न देखने को मिल गया। इसको बोलते हैं प्रतीक स्टाइलिंग बेबी। तो देख पा रहे हो मास्टर ट्रस्ट स्टॉक के अंदर भी ऐसा चल रहा है। आप कहोगे सर सिर्फ एक ही स्टॉक दिखाते रहोगे और, और भी दिखा दो। अब जैसे ये एक मैंने स्टॉक खोल रखा है यथार्थ हॉस्पिटल, ठीक है ना। अब यथार्थ हॉस्पिटल का स्टॉक खोल रखा है। अच्छा इसके अंदर मैं देख पा रहा हूँ, पहले वन वीक का नहीं, वन डे में देखते हैं। वन वीक में तो कुछ नहीं दिख रहा है इसमें, वन डे में लेट्स सी देखते हैं, नहीं दिखेगा तो कोई इशू नहीं है। आ, इसमें वन डे के अंदर <laughs> अभी वन डे के अंदर तो इसमें ऐसा मैं कुछ देख पा नहीं रहा हूँ। वन डे के अंदर मुझे यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा है, नहीं वन डे में कुछ नहीं दिख रहा। वन वीक भी एक बार चेक कर लेते हैं, वरना स्किप करेंगे स्टॉक्स, स्टॉक स्किप कर लेंगे। वन वीक के अंदर एक बार फिर कंफर्म कर लेता हूँ, नहीं अभी वन वीक में भी कुछ नहीं लग रहा है, इसको स्किप करो। ये कौन सा स्टॉक है? ओके ये हमारा ग्रेविटा का स्टॉक है, ठीक है। ग्रेविटा चेक करते हैं भाई साहब, पहला चेक करो ग्रेविटा का ट्रेंड चेक कर लो, मैं आपको डे में खोल के दिखा देता हूँ। इस स्टॉक का आप एक बार ट्रेंड चेक करो भाई साहब, ट्रेंड देखो मार्केट में बुलिश ही बुलिश चल रहा है। ओके ग्रेविटा में हमारा जैकपॉट सेटअप दिख रहा है हमें, ठीक है। अब ध्यान से समझना ग्रेविटा के अंदर क्या हुआ, राइट। ग्रेविटा के अंदर हम देख पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, मार्केट के अंदर अगेन मैं यहाँ पे अगेन मार्क करूंगा, ठीक है। मार्केट के अंदर अगेन मेरे को यहाँ पे बुलिश ट्रेंड दिखा।
मार्केट बुलिश ट्रेंड में चल रही है ये पता है। अगेन मार्केट ने यहाँ पे बुलिश ट्रेंड दिखाया, उसके बाद क्या होता है, वही कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन पैदा होता है, ठीक है। सपोर्ट पे मैंने क्या देखना है, डोजी देखनी है, सपोर्ट पे मेरे को डोजी देखनी है। अच्छा इस केस में क्या हुआ हमारा, इस केस में ना एसएल हिट हो गया। कैसे, हमने हाई पे एंट्री ली, ठीक है, नहीं एसएल नहीं हिट हो, हाँ हो गया, इस, इस केस पे एसएल हिट हो गया, डोजी के नीचे चले गई। तो अब इस केस में क्या करना है, देखो जी, अगर आपको लगता है यहाँ पे आपका एसएल हिट होता है, अगर आपको लगता है यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट होता है, तो आप इसमें एक चीज़ ये कर सकते हो कि आप कभी भी देखो, जैसे मेरा इस वाली लाल कैंडल पे, जो ये वाली लाल कैंडल है एसएल हिट हो गया, क्योंकि इस डोजी पे हाई की एंट्री थी, ये ये, ये कैंडल यहाँ पे क्लोज हो गई, नीचे क्लोज हो गई इसके। तो कभी भी अगर आपको ऐसा सिनेरियो दिखता है तो आप इसमें या तो इसकी एंट्री लगा सकते हो कि जहाँ से ये स्विंग मारी है, वरना अगर सेफली एंट्री करनी है, अगर सेफली एंट्री करनी है तो आप फिर से ऊपर एंट्री कर सकते हो। पर मैं यहीं पे सेफली एंट्री करूँगा। मैं क्या कर सकता हूँ, मैंने क्या देखा एसएल हिट हो गया, पर मार्केट सपोर्ट लेके फिर से ग्रीन कैंडल से ऊपर चले गई, तो इट मीन्स क्या है, अगर मार्केट फिर से ग्रीन कैंडल चल रही है तो भाई बाइंग आ रही है। दूसरी चीज़ आप वॉल्यूम में देख रहे हो, वॉल्यूम में भी बीच बीच में आप देख रहे हो कॉन्ट्रैक्शन पैदा हो रही है, ठीक है। सो अगर मान लो अगर आपको ऐसा सिचुएशन दिखता है, आप इसके हाई की एंट्री लगा सकते हो। इसके हाई की एंट्री कैसे, क्योंकि मार्केट में ऐसा स्विंग बना ना, यहीं से तो ऐसा हिट हुआ, इसके हाई की एंट्री बनाओ, ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग भी मिल गई ऊपर, और मस्त बंदा एंट्री ले सकता है। और चेक करो कॉन्ट्रैक्शन नहीं कितना अच्छा लेवल का यहाँ पे रिटर्न। अगेन देखो यहाँ कॉन्ट्रैक्शन पैदा हुआ, अब देखो ईएमए पे एक बुलिश कैंडल बन गया, अब डोजी नहीं बनी है, एक बुलिश कैंडल बनी है, तो और मजे हैं भाई। एक ग्रीन कैंडल बन गई, इस ग्रीन कैंडल को हाई मार्क करो, एंट्री ली, इसके नीचे अगर क्लोज होती है तो एसएल, और you can see again market के अंदर, अगेन मार्केट के अंदर हमारा यहाँ पे बुलिशनेस आ गई। अभी ग्रेविटा का स्टॉक देखो इतने टाइम से इतना अच्छा चल रहा है कि पूछो मत। अगेन हम देखें ग्रेविटा के अंदर, अब अगेन ग्रेविटा में एक और सिचुएशन बैठ रही है, ठीक है ना, ग्रेविटा के अंदर एक और सिचुएशन बैठ रही है। क्या बैठ रही है ग्रेविटा के अंदर, आप देख पा रहे हो इस बार ना कॉन्ट्रैक्शन छोटी नहीं आई, इस बार थोड़ी बड़ी बड़ी चल रही है, और हम देख रहे हैं थोड़ा जो वॉल्यूम्स हैं एज कम्पेयर टू नीचे वाले वॉल्यूम्स ये थोड़े बड़े बड़े चल रहे हैं। तो इसमें यूजुअली बंदा क्या कर सकता है, वेट कर सकता है, इसमें यू हैव टू वेट, इसमें बंदा यूजुअली वेट करे, वरना कभी ऐसे जैसे इसको यहाँ पे डोजी दिखी है, अभी देखो सपोर्ट पे नहीं है, अभी एम से बहुत ऊपर है, ठीक है। तो कई बार डोजी दिखती है तो आप डोजी के हाई पे एंट्री करके एक दो दिन होल्ड, जैसे मैंने हाई पे एंट्री ली तो आप एक दो दिन होल्ड कर सकते हो, बस रिटर्न लिया और बुक कर लो, वरना सेफली एंट्री होती है कि आप इसके रिजल्ट की वेट करो। तो ये था हमारा ग्रेविटा का स्टॉक। ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स मिल जाते हैं हमें, जैसे एक हमारा क्या कहते हैं मोनार्क नेटवर्थ का स्टॉक है, ठीक है, एक हमारा मोनार्क नेटवर्थ का स्टॉक है। तो मोनार्क नेटवर्थ के अंदर भी हमें यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन दिख रही है एंड यहाँ पे एक ऊपर मोनार्क नेटवर्थ भी चला गया। बाकी सब लोगों को अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट कर दिएगा भाई, देखो बहुत मेहनत से आपके लिए सिखाते हैं। और मैं यहाँ पे एक चैलेंज स्टार्ट कर चुका हूँ, ठीक है, जहाँ पे हम स्विंग ट्रेडिंग प्रॉपर सिखा रहे हैं। एंड स्विंग ट्रेडिंग के साथ मैं आपको बताऊँ, मैं आपको जो वीआईपी ग्रुप है उसके अंदर एनालिसिस भी दिया करूँगा। जिन जिन लोगों ने वीआईपी ग्रुप ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रखा है, उस लिंक पर क्लिक करके अपना अकाउंट ओपन कराइए। जय हिंद, जय सिया राम।